जीवन के अच्छे या बुरे समय में नहीं करना चाहिए ये तीन काम, वरना पूरी जिंदगी रहता है पछतावा। दोस्तों, अर्थशास्त्री, कूटनीतिज्ञ और रणनीतिज्ञ आचार्य चाणक्य ने अपनी किताब चाणक्य नीति में कई विषयों पर बात रखी है। उन्होंने अपनी किताब चाणक्य नीति में कई ऐसी बातों का जिक्र किया है जिनकी मदद से आप अपने जीवन में सफलता हासिल कर सकते हैं। उनकी बातों को मानकर आज भी कई लोग अपने जीवन में सफलता हासिल करते हैं। उन्होंने जीवन के नियमों को लेकर भी कई अहम बातें बताई है। तो आइए जानते हैं कि चाणक्य नीति ने जीवन में किन कामों को करने से मना किया है। पहली बात जो आचार्य चाणक्य ने कही है वो है अधिक खुश होने पर ना करे कोई भी वादा। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति अपने जीवन में बहुत ज़्यादा खुश है तो उसे उसका बहुत अधिक इजहार नहीं करना चाहिए। इसके अलावा ज़्यादा खुश होने पर भी कोई वादा नहीं करना चाहिए। ज़्यादा खुश होने पर व्यक्ति अपनी भावनाओं में बहकर कई ऐसे प्रॉमिस भी कर लेता है जिसकी वजह से उसे आगे नुकसान उठाना पड़ता है। दूसरी बात जो आचार्य चाणक्य ने कही है, जो कि जीवन के अच्छे या बुरे समय में हमें नहीं करनी है, वो है दुखी होने पर ना ले कोई फैसला। चाणक्य नीति में कहा गया है कि अगर आपके जीवन में बुरा समय है तो उस समय कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए। बुरे समय में व्यक्ति की सोच पर इसका असर पड़ता है। इसी वजह से इस समय लिए गए फैसले आपके लिए मुश्किलें पैदा कर सकते हैं। इसी वजह से मुश्किल हालात में कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए। तीसरी बात जो आचार्य चाणक्य ने कही है कि जीवन के अच्छे या बुरे समय में नहीं करनी चाहिए, वो है गुस्से में नहीं देना चाहिए कोई जवाब। आचार्य कहते हैं कि जब भी मनुष्य गुस्से में होता है तो सही गलत का फैसला नहीं ले पाता है। इस दौरान वो अपना आपा खो बैठता है। इस दौरान उसके मुंह से कुछ ऐसी बातें निकल जाती है जिससे जिंदगी भर के रिश्तों में दरार आ जाती है। इसी वजह से गुस्से में मनुष्य को कुछ भी नहीं कहना चाहिए। गुस्से में जवाब ना देना सबसे अच्छा है। इस दौरान आप खुद को शांत रख सकते हैं। तो दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने कही ये तीन बातें आपको जीवन के अच्छे या बुरे समय में नहीं करनी चाहिए, ताकि आप अपने जीवन में सफलता हासिल कर सके। धन्यवाद।